देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं बताता हूं आपको कि मैं आपके साथ आज डिस्कस करूंगा कि <clears throat> हमारे जितने भी बच्चे, चाहे वो दो बार एग्जाम दे चुके हैं नहीं क्लियर कर पाए, चाहे वो छह बार एग्जाम दे चुके हैं, चाहे वो पंद्रह बार एग्जाम दे चुके हैं, लेकिन एग्जाम नहीं क्लियर कर पा रहे। अब उस वजह से देखो क्या हो रहा है कि अब मैं बोलूं कि एज चाहे थर्टी से नीचे है या थर्टी से ऊपर हो चुकी है, कोई मतलब हर चीज मैं कवर करूंगा। हो सकता है शादी भी हो चुकी हो, हो सकता है आगे फैमिली भी हो, हो सकता है कहीं ना कहीं कुछ अर्निंग्स भी स्टार्ट हो चुकी हो, लेकिन लाइफ का जो एंजॉय है ना, हम बोलते हैं ना कि यार लाइफ मजेदार चल चल रही है, वो बिल्कुल भी नहीं है। मतलब आपका माइंड कहीं ना कहीं इस चीज को लेकर अंडर प्रेशर है कि मैं इसको क्यों नहीं क्लियर कर पाया या अभी भी क्यों नहीं क्लियर कर पा रहा हूं। तो आज मैं ना आपके माइंड को थोड़ा रिलैक्स करना चाहता हूं। तो अगर आपको लग रहा है कि आपकी कुछ सिचुएशंस जो मैं आपके साथ डिस्कस करने लगा हूं, क्योंकि मैंने बहुत रियल डिस्कशन करनी है, तो मेरे साथ कुछ कुछ ना कुछ जरूर शेयर करना। मैं वेट करूंगा आपके कमेंट्स की, ताकि मुझे लग रहा है आपने देखा होगा कि मैंने कई बार ऐसे सेशन स्टार्ट किए हैं, आपके साथ मैं वीडियोस लेकर आया हूं, तो मुझे लग रहा है कि हम जेन्युइनली इस चीज को पूरा सॉल्व करें, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं होता क्या है। एक बार जरा थोड़ा सा पीछे सोचो, जब आप भी 17 या 18 इयर्स की एज जब क्रॉस हो रही थी, हमारी प्लस टू हुई थी, हमने ग्रेजुएशन स्टार्ट की थी, कॉलेज लाइफ स्टार्ट हुई थी, उस वक्त हमारे माइंड ने सोचा था कि मैं अपनी लाइफ में मैं अपना फ्यूचर ज्यादा सिक्योर या ब्राइट करने के लिए, यही सोचकर हमने सीए कोर्स को स्टार्ट किया था ना। ध्यान से सोचो, उस वक्त पर माइंड में यही था कि मैं कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बन के दिखाना चाहता हूं हर, क्योंकि देखो उस वक्त पर मैं बोलूं अभी सारी लाइफ पड़ी थी बिल्कुल स्टार्टिंग से, ऐसा कोई भी नेगेटिव सीन बीच में नहीं आया था कि मेरे को फेलियर फेस करने पड़े और मेरे मुझे लग रहा है कि यार मतलब मैं जो प्रूव करके दिखाना था ये तो उल्टा ही हो गया है ना। उस वक्त पर ऐसा कोई भी माइंड पर प्रेशर नहीं था। जिन बच्चों ने तो कॉलेज लाइफ सिर्फ कह लो ग्रेजुएशन कोर्स को ज्वाइन किया, बीकॉम की, उन्होंने मान लो 21-22 साल की एज तक अपना ग्रेजुएशन को कंप्लीट किया, उसके बाद 2-3 साल जो भी सेटल होना था, जिस लाइन में सेटल होना था जाके हो गए, शादी होगी, अपनी लाइफ में पूरा सेटल हो गए। अब हुआ क्या, देखो देखो एज तो जेन्युइनली वो होती है जिसमें एक बच्चा चाहता है कि मैं भी यार कॉलेज लाइफ को एंजॉय करूं, लेकिन हमने तो सीए को ज्वाइन किया हुआ था। अब 100 में से एक बच्चा तो इस चीज को समझ जाता है कि ये कोर्स ऐसा है जिसके लिए मुझे सब कुछ, सारी दीन दुनिया को छोड़कर मुझे सिर्फ इस पर कंसंट्रेट करना है। 100 में से एक बच्चा ही ऐसा होता है। अब क्या होता है कि ऐसे बच्चे तो 22-23 साल की एज में आराम से सीए क्लियर कर जाते हैं। अब नॉर्मली बाकी जितने बच्चे होते हैं, होता क्या है, देखो उनको प्रेशर रहता है कि यार मैंने कुछ करके दिखाने के लिए सीए कोर्स को ज्वाइन किया है तो मैं पढ़ूं, वो प्रेशर में पढ़ रहे होते हैं।
माइंड उनका उतना ज्यादा कंसंट्रेशन के साथ चीजों को अडॉप्ट नहीं करता, क्लासेस भी लगाते हैं, मिस करते हैं, जो भी होता है। अब होता क्या है, जब 22 इयर्स की उनकी एज आती है ना, वो अभी वहीं के वहीं खड़े होते हैं और उनके सामने दो एग्जांपल्स बैठी होती हैं जिन्होंने कोर्स नहीं ज्वाइन किया, जस्ट ग्रेजुएशन की, बस अपनी लाइफ में एंजॉय किया, आगे बढ़ गए। एक एग्जाम्पल वो जिन्होंने समझ लिया इस कोर्स को कैसे करना है, तो वो उन्होंने पूरी कंसंट्रेशन दिखाई, वो भी आगे बढ़ गए। अब हमारी एज हो चुकी है मान लो 22, मेरे ऊपर है अब प्रेशर, क्योंकि मेरे को तो अब एग्जाम्पल्स मिल रही हैं, मुझे लग रहा था मैं जिंदगी में कुछ करके दिखाऊं, ठीक है। तो हुआ क्या, हम उल्टा अपने आप की खुद एक नेगेटिविटी क्रिएट करके बैठ गए, शायद अपने पेरेंट्स की आईज में भी, अपने रिश्तेदारों की आईज में भी, कि यार इससे ये नहीं हो रहा है ना, उनको तो लग रहा है इससे नहीं हो पा रहा, लेकिन वो ये नहीं समझे कि यार मतलब मेरे को खुद नहीं समझ लगा कि मैं क्यों नहीं क्लियर कर पाया, पता नहीं मैंने ठीक से पढ़ा नहीं उस वक्त पर, पता नहीं मैं क्यों उलझ गया, शायद मैं थोड़ा एंजॉयमेंट वाली लाइफ में चला गया। कुछ ना कुछ तो देखो हमें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, कुछ ना कुछ तो हमारे तरफ से भी वीकनेसेस रहती हैं उस टाइम को लेकर, वो टाइम ही ऐसा होता है एज वाला। अब क्या होता है देखो, मेरे को दो जो नजर आ रहे हैं कि ये भी सेटल हो चुका है, वो भी सेटल हो चुका है, उन लोगों की एग्जांपल दी जाती है, देख तू सीए को छोड़ दे, वो बिना सीए के भी कितना सेटल है। दूसरा देख जिन्होंने करके दिखानी थी उन्होंने करके दिखा दी। अब मुझे लग रहा है 22-23 साल की एज बाद कि यार मैं भी कर, देखो अंदर से हमें पता होता है कि मैं भी कर सकता हूं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि मैं मतलब उस चीज को ना करूं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, अब जो टाइम पीरियड पिछला निकल गया है जिसमें मैं कुछ प्रूव करके नहीं दिखा पाया, मुझे लग रहा है यार अगर मैं वो पीछे उस टाइम में ठीक टाइम पर करता तो अब तक ये कर, वो चीज आपको पीछे को खींचती है, वो पीछे को खींचने की वजह से हम आगे नहीं बढ़ते, और वो चीज हमें जल्दबाजी में डालती है कि यार अब फटाफट मैं दो ग्रुप दूं और आगे निकलूं, दो ग्रुप दूं आगे निकलूं, या मैं क्या करूं। तो ये जो प्रेशर है ना देखो, और उधर से एज बढ़ रही है और उधर से फाइनेंशियली बर्डन आ रहे हैं, घर वालों का प्रेशर आ रहा है, हम दूसरों की तरफ देख रहे हैं यार वो इतना अच्छा सेटल्ड है, घर वालों को सपोर्ट बना हुआ है, मैं वहीं का वहीं बैठा हूं। अब मैं आपको क्लियरली बताता हूं, <clears throat> हमारी लाइफ में अब साथ साथ में सोल्यूशन भी स्टार्ट होने लगा है। हमारी लाइफ में दो तरह के प्रेशर हैं। मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना, मैं जरा एक सेकंड के लिए ना आपको एक बार स्टडी विंडो की तरफ लेके जा रहा हूं। मैं आपको एक बड़ी सिंपल सी एग्जांपल देकर क्लियर करता हूं कि आप इस चीज की कह लो सोल्यूशन को कैसे निकालो जरा, ठीक है। अब जरा आप स्क्रीन पर देखना, अगर मैं बोलूं कि मान लो जैसे ये हमारा माइंड है, ये मैं आपको दिखाता हूं, वेट करना जरा। हाँ देखो, मान लो ये हमारा माइंड है, ठीक है। अब हमारे माइंड में सिर्फ सीए होनी चाहिए कि मैंने सीए के एग्जाम देने, मैंने सीए को क्लियर करना है, क्योंकि ये कोर्स ही ऐसा है। अब होता क्या है, मान लो उस टाइम पर जब मैंने 17 18 इयर्स की एज को क्रॉस किया, तो ये एरिया मान लो माइंड का थोड़ा एंजॉय में घूम रहा है। एक बार माइंड में एंजॉयमेंट आया, मेरा फ्रेंड सर्कल है, ये उसने एरिया ले लिया, चाहे कोई कंप्यूटर की गेमिंग की आदत पड़ गई, ये उसने एरिया ले लिया। तो देखो जो आपका काम करने वाला माइंड का एरिया है ना, वो ये वाला एरिया जो कम होना शुरू हो जाता है, क्योंकि सेंटर में और एरियाज ने जगह लेनी शुरू कर ली। लेकिन ये उस वक्त की मजबूरी नहीं थी, मैंने अपनी मर्जी से ये एरियाज चूज किए। जब एक स्टेज क्रॉस हो गई, मान लो 25 इयर्स की एज को मैंने टच कर लिया, तो अभी भी जो हमारा माइंड है ना, देखो अब ये वाला जो माइंड है, अब इसमें जो सेंटर में चीजें हैं ना वो और आनी शुरू हो गई हैं। मान लो एज का प्रेशर, एज बढ़ी है उसका प्रेशर आ गया। अब मैं बोलूंगा इतना एरिया आ गया, मेरे ऊपर प्रेशर है, फाइनेंशियली बर्डन। अब घर वाले बोल रहे हैं तेरी शादी करनी है, देख तेरा फ्रेंड कितना अच्छा सेटल्ड है वो, और पता नहीं कितने कितने हमारे लोगों के ऊपर प्रेशर आते हैं, जिस वजह से जो हमारा जो माइंड जो है ना, ये बाहर का दिखाने के लिए सीए में लगा हुआ है कि मैं सीए कर रहा हूं और मैं सीए करना चाहता हूं, लेकिन हमारे माइंड के अंदर आप ये वाला जो एरिया देख रहे हो ना, ये सारा बेचारा कहीं और ही उलझा हुआ है। और जो फैक्ट है, जो फैक्ट है मैं आपको बताऊं, जो भी हमें गाइड करने के लिए मिलता है, जो भी हमें सजेस्ट करता है, वो हमारे में कमियां निकाल देता है कि यार तुम पढ़ने के लिए सिर्फ इतना ही दिमाग लगा रहे हो। वो ये नहीं बताता कि देखो, अगर मैं आपको सही बताऊं, अगर ठीक ठीक हमारा माइंड जो है वो मैसेज ले, हमें सही कोई गाइड करे, वो ये बताए कि यार इन प्रॉब्लम्स को तू कैसे, अब देखो अगर मैं बात करूं इस स्टेज पर, तो आप गेम, गेम की आदत है, मान लो फ्रेंड सर्कल है, इसको तो आप अपनी मर्जी से छोड़ सकते थे, लेकिन यहां पर फाइनेंशियली बर्डन है, लाइफ एज बढ़ रही है, वो बर्डन्स कैसे दूर किए जाएं, है ना। उसको ये तो कह नहीं सकते चल यार मैं थोड़ी देर के लिए सोचता हूं कि मेरी एज ना बढ़े, ये नहीं ना हो सकता। तो ये प्रेशर कैसे हटाए जाएं? जब ये प्रेशर हट जाएंगे, आप मेरी बात को जरा ध्यान से समझो, ये प्रेशर हट जाएंगे, आप, आप अपने सोचना आपके माइंड पर क्या क्या प्रेशर है, मैं तो जस्ट आपको एग्जांपल दे रहा हूं। जब ये प्रेशर हट जाएंगे, आपका ये सारा माइंड का एरिया फ्री हो गया, ये सारा एरिया अब आपका पढ़ने के लिए आ गया, तो अब आप कितनी कंसंट्रेशन के साथ पढ़ पाओगे। देखो बात को ध्यान से समझना, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि 24 आवर्स अवेलेबल हो गए अगर आप इस स्टेज में पहुंच गए हो। बात यह है कि चाहे आपके पास पढ़ने के लिए 4 या 5 घंटे ही हैं, वो 4 या 5 घंटे में आपका माइंड 100% यही सोच रहा है। ये ना हो कि वो 4 या 5 घंटे में भी अगर आपका माइंड जो है ना वो इतना एरिया आपका माइंड का अभी भी कहीं और सोच रहा है। बात यह है कि फ्री करना है माइंड को, तो वो अब कैसे किया जाए। मैं देखो, मैं आपको जितना क-, अभी देखो मेरे अभी आपने अपनी जितनी प्रॉब्लम्स होंगी आप शेयर करोगे तो मेरे को और पता चलेगा, तो मैं और इन चीजों पर मैंने बोला था मैं लाइव सेशंस लेकर आऊंगा, लेकिन पहले मुझे पता चले कि क्या आप ऐसी प्रॉब्लम्स में उलझे हो। तो अगर आपको लग रहा है कि हाँ लाइव ऐसा ज्यादा बातें सॉल्व हो सकती हैं, आपका टाइम मैच करता है मेरे साथ, अगर रात को ऐसा लाइव सेशन चलाए जाएं तो आप मुझे जरूर बताना कमेंट बॉक्स में, मैं आपके साथ लाइव सेशंस लेकर आऊंगा। लेकिन अभी मैं आपको सोल्यूशन बताता हूं कि इस चीज को कैसे सॉल्व किया जाए। मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना।
देखो, <clears throat> दो तरह के प्रेशर होते हैं और वो प्रेशर हमें पढ़ने नहीं देते। एक होता है सेल्फ क्रिएटेड प्रेशर, जिसको हम इनडायरेक्ट प्रेशर भी बोल सकते हैं। मान लो चलो मेरी एज अगर 25 क्रॉस हुई है, मैं हर केस को डिस्कस करूंगा शॉर्ट में, ज्यादा वीडियो को लंबा भी नहीं करना हमने। मान लो मेरी एज 25 क्रॉस हुई है, अभी घर पे मान लो इतना फाइनेंशियली बर्डन नहीं है, लेकिन हो क्या रहा है, मेरा फ्रेंड सेटल हो चुका है और मान लो मेरे को अपने आप लग रहा है कि यार अब मुझे भी घर पे थोड़ी सी कह लो कि सपोर्ट बनना चाहिए। इस स्टेज पर आकर मैं घर वालों से पैसे मांग रहा हूं, मैं क्लासेस के लिए बार बार फीस मांग रहा हूं, मुझे बुक्स चाहिए, तो ये सेल्फ क्रिएटेड प्रेशर है। और उधर से मेरे को लगता है कि यार मैं घर पे अभी तक प्रूव नहीं करके दिखा पाया कि मैं भी जिंदगी में कुछ कर सकता हूं, है ना। जो भी मेरी पास्ट प्रॉब्लम्स रही हैं, मैं इधर उधर खो गया, मेरा दिमाग कहीं पर उस टाइम पर, तो अब वो चीजें मैं कैसे प्रूव करूं? क्योंकि देखो पहली बात क्या होती है, घर वालों के दिल में, उनकी आंखों में दोबारा अपने लिए एक फेथ क्रिएट करना कि हाँ मैं भी कर सकता हूं। क्योंकि अब हम फेथ गुमा लेते हैं, क्योंकि अगर चार बार फेल हुए हैं तो नेचुरली उनका बोलना सही होगा कि यार छोड़ दे, क्योंकि उनको लग रहा है कि हमारे बच्चे का शायद टाइम वेस्ट हो रहा है। आप इस चीज को भी साथ में समझना। तो पहले कैसे उनके साथ मैं ये फेथ क्रिएट करूं? देखो अगर तो इनडायरेक्ट प्रेशर है, मैं अभी डायरेक्ट प्रेशर पर भी आऊंगा। इनडायरेक्ट प्रेशर क्या है कि अभी कोई प्रेशर आया नहीं, लेकिन मेरा माइंड जो प्रेशर लेना स्टार्ट कर चुका है कुछ इधर उधर जेन्युइन इस स्टेज के अकॉर्डिंगली बातों को लेकर। अगर तो वो इनडायरेक्ट प्रेशर आ चुका है, वो कैसे उतरेगा? देखो अगर आप अपनी डे रूटीन को थोड़ा सा ऐसे सेटल कर लो, उनको भी नजर आए कि यार ऐसे इसको पढ़ते पहले कभी नहीं देखा, इतना सीरियस इसको कभी नहीं देखा। अब चलो एक, एक ऐसा करते हैं, इसको एक दो चांस और देते हैं। अब चाहे आप फिर से प्रेशर में हो, यार एक ही चांस मिला मुझे, तो अगर मेरे से एक चांस में नहीं क्लियर हुआ, अब आपको यह करना है कि वो एक चांस, देखो मैं आपको क्लियर बताता हूं, ज्यादा ना माइंड में ये यार मेरा ये सब्जेक्ट वीक है तो अब मैं देखूं जरा इसमें मेरी क्लास इतनी अच्छी गई नहीं थी तो मैं क्लासेस, मैं आपको बोल, हम लोगों ने अपने टाइम पर सब कुछ सेल्फ स्टडी के साथ किया, तो तब तो हमें कोई ऐसी रिक्वायरमेंट नहीं लगी। तो जो उस वक्त कौन सी चीजें इजी होती थी, उस वक्त भी तो टफ ही थी। तो इस वक्त अगर आपको लग रहा है कि यार मतलब मैं क्लासेस लूं और फिर से दोबारा, तो आपको लग रहा है कि मैं क्लास ना लेने की वजह से फेल, ये कंसेप्ट काट दो। अगर आपको जेन्युइनली पास होना है ना, तो अपने जस्ट स्टडी मटेरियल उठाओ, सेल्फ स्टडी करो, पास्ट एग्जाम्स को देखो, आरटीपी एमटीपी देखो। मैं आप, आपको अपने ऊपर फेथ है या नहीं है, लेकिन मेरे को ये फेथ है आप पहली अटेम्प्ट में ही क्लियर हो, आपको किसी चीज की जरूरत नहीं है। अगर कोई इमरजेंसी में लगता है यार ज्यादा ही टफ चीज है, मुझे नहीं समझ आ रही, तो आपको यूट्यूब पर सर्च करके, गूगल पे सर्च करके हर चीज का आंसर मिल जाएगा। तो अगर वो एक स्टेज होती है, देखो क्लासेस लगानी है, फ्रेंड सर्कल है, वो निकल चुकी है, तो बिल्कुल टेंशन ना लो, अपनी सेल्फ स्टडी करो, कुछ नहीं ऐसा।
इतना लेवल है ही नहीं है जितना बस डराने के लिए बन चुका है। तो अपने सेल्फ स्टडी के ऊपर फेथ रखो, आप पहली अटेम्प्ट में पास हो जाएंगे। अब मैं बात करता हूं वो बच्चे जिनके ऊपर डायरेक्ट प्रेशर है, एज जेन्युइनली मान लो थर्टी को टच कर रही है, फाइनेंशियली बर्डन आ चुका है, मान लो घर वाले बोल रहे हैं शादी कर देनी है या शादी हो चुकी है, अब आगे फैमिली भी है। तो देखो मैं आपको फैक्ट बताऊं, ऐसी सिचुएशन में अगर आप साथ में सीए को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो ये सिर्फ आपका अपना स्ट्रगल नहीं है, हमारे साथ अब बहुत सारी लाइफ आगे ऐसी है, चाहे मैं बोलूंगा हमारे पेरेंट्स हैं, वाइफ है, चाहे आगे बच्चे हैं, तो आपका एक डिसीजन हर बंदे के ऊपर इफेक्ट डाल रहा है। तो देखो मैं अगर अपने हिसाब से बात करूं तो मेरे को तो ऐसे लगता है कि जो शायद गलतियां मैंने पास्ट में की हैं तो अब वो गलतियों की सजा कोई और क्यों भुगते, है ना। तो जिस जिस बंदे को जो आपकी ड्यूटी बनती है इस टाइम सिचुएशन पर आकर आपने फाइनेंशियली सपोर्ट करना है, अपने साथ बनना है, तो आप फर्स्ट प्रेफरेंस उन चीजों को देनी स्टार्ट करो। जब आप फर्स्ट प्रेफरेंस उन चीजों को देनी स्टार्ट करोगे ना, बस ये देख लो जितना जेन्युइन हो सके, अगर आप टाइम थोड़ा सा बीच में से काट कर अपनी स्टडी के लिए अवेलेबल करा सकते हो, जिसके साथ कुछ भी ऐसा ना लगे कि हाँ यार मतलब उनके साथ बाकी जो मेरे फैमिली मेंबर मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो मेरे को लग रहा है कि यार मैं उतना ज्यादा कह लो कि अब क्या उसको मेरे माइंड में वर्ड नहीं आ रहा, अब उसको क्या जस्टिफाई नहीं कर पा रहा हूं, तो बस आपको ये नहीं लगना चाहिए। वो सारा करके अब आप देखो कि ऐसा कौन सा टाइम है जहां पर मतलब मैं अपने स्टडी के लिए निकाल सकता हूं। जब वो आप टाइम निकालना शुरू करोगे ना, तो जो भी आपके साथ फैमिली मेंबर्स हैं वो देखेंगे कि यार मतलब हमारा जो बंदा है ना वो जेन्युइन है, तो इसको भी अगर लग रहा है कि मतलब ये अब उस चीज को मान रहा है, एक्सेप्ट कर रहा है कि हाँ कुछ ऐसी सिचुएशंस रही हैं लेकिन अब मैं कर सकता हूं, तो वो भी आपकी सपोर्ट बनना शुरू हो जाएंगे। इसकी बजाय कि अगर आप पहले मान लो खिंच सड़ कर इन चीजों को लो, यार मुझे पढ़ना है, आप मुझे पढ़ने नहीं देते, मैं आगे बढ़ना चाहता हूं, तो जेन्युइनली है कि आपके ऊपर भी प्रेशर आएगा, तो कह लो कि लड़ाई वाला माहौल बनता है। तो इस चीज को अगर आप समझोगे ना, पहले आप टाइम देना शुरू करो जेन्युइनली जो हर बंदे का बनता है। उसके बाद देखो जहां पर आपको लग रहा है पेरेंट्स की पूरी फाइनेंशियल सपोर्ट करनी है वो बनो। उसके बाद जितना टाइम आप दो घंटे निकाल सकते हो, आप एक घंटा निकाल सकते हो, आप तीन घंटे। अब ये ना सोचो कि अगली अटेम्प्ट आ रही है वो ना मिस हो जाए, कुछ कोई कुछ नहीं होता यार, आपको सेल्फ स्टडी के साथ सब कुछ आपका हो जाना है। जस्ट कंसंट्रेट करो, जितना टाइम आप निकाल सकते हो, एक या दो घंटे। जब आप वो निकालोगे और सब कुछ ठीक मैनेज रखोगे ना, तो सब आपकी सपोर्ट बनकर वो टाइम बढ़ाने में आपकी हेल्प करेंगे जितना जेन्युइन हो सकेगा। तो आप तीन चार पांच घंटे भी रोज के धीरे धीरे करके दो घंटा सुबह दो घंटा शाम को निकालना शुरू कर गए, तो मैं इतने यार प्लान्स डालता हूं, बाकी आप अपनी प्रॉब्लम्स को मेरे साथ एक बार शेयर तो करो, तो मैं उसके सॉल्यूशंस आपके साथ लेकर आऊंगा। देखो या तो हो ना कि मैंने कभी मतलब मैं कह देता हूं मैसेज में तो मैंने कभी रिप्लाई नहीं की, मैं तो फटाफट रिप्लाई करके इवन वीडियोस तक डाल देता हूं उस चीज को लेकर। तो आप उस चीज में जरा आगे बढ़ो तो हर चीज का सोल्यूशन है। अगर आपके माइंड में ये चीज लग रही है यार इस वजह से मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूं लाइफ में, अब चाहे मैं सेटल्ड जो भी लाइन में हो चुका हूं मैं वहीं पर रहूंगा, लेकिन मैं इसको क्लियर करके एटलीस्ट अपने माइंड में और लोगों को ये दिखाना चाहता हूं कि देखो मैंने इसको क्लियर कर लिया है, मैंने भी एग्जाम्स क्लियर करके दिखा दी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरों के बातों में ना घूमो कि यार छोड़ दो यार भाई इसकी क्या वैल्यू है, ऐसा नहीं होता। ये वो बंदा समझता है जो इस चीज को कर रहा है, ठीक है। मेरे ख्याल से आप मेरी बात को काफी डीप लेवल तक समझ चुके हो। मैं और डीप नहीं जाता क्योंकि वीडियो आई थिंक 16 मिनट की हो चुकी है। चलो इस वीडियो को यहीं तक रखता हूं। बाकी मैं आपको कहता हूं कि आपके माइंड में जो जो भी कह लो सिचुएशंस घूम रही हो, आप याद से मेरे साथ शेयर करना। और मैं चाहता हूं कि आप अगर इस सिचुएशंस में घूम रहे हो तो आपको लग रहा है कि आपका कोई और भी फ्रेंड घूम रहा है, तो आप ऐसे पॉइंट्स को चाहे आप उनके साथ पर्सनली डिस्कस करो, इस वीडियो को शेयर करना आप उनके साथ शेयर करो। जितने ज्यादा बच्चे अपने पॉइंट्स को शेयर करेंगे, मेरी नॉलेज में ये चीजें एड ऑन होंगी, हर चीज के प्रॉब्लम में सॉल्यूशंस लाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो चलो मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट आप सभी बच्चों को, सिर्फ स्टडी में नहीं आपकी लाइफ में भी। मैं चाहता हूं कि आप फुल टाइम पूरी सक्सेस को अचीव करो और लाइफ को एंजॉय करो। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, आपके कमेंट्स की वेट रहेगी। Thank you so much.